Hello friends, welcome back to Gupta kitchen express. Friends, आज ये सारी सब्जियाँ देख के आप ये सोच रहे होंगे कि सब्जी की दुकान में हम लोग आ गए हैं, पर ये सब हरी सब्जियाँ जो हर किचन की एक शान होती है और किचन को देखने से ही हमें ऐसा लगता है कि वाह, आज तो हमारे पास इतनी सारी सब्जियाँ हैं, हम कितना कुछ बना सकते हैं। पर जब ये सब्जियाँ, हरी सब्जियों की बात आती है तो बच्चे तो बोलते हैं बस ये सब्जी फिर से वापस बना दी, तो क्यों नहीं आज उसमें से एक सब्जी भिंडी को हम एक नए तरीके से बनाएँ। तो ये भिंडी को मैंने लेकर अच्छी तरह से सारी धोकर फिर उसके आगे पीछे का हिस्सा थोड़ा थोड़ा हटाने के बाद मैंने उसको दो या तीन पीसेस में कर लिया है और बीच में से थोड़ा चीरा लगा दिया है। वो नीचे से टूटना नहीं चाहिए, जुड़ा रहना चाहिए। उसके बाद इस तरह से मैं सारी भिंडी को एक एक करके इसी तरह से काट के रख लूँगी और उसके बाद जब भी सारी भिंडियाँ कट जाती हैं तो चलिए हम आगे देखिए क्या करते हैं। इस भिंडी कितनी स्वादिष्ट सब्जी बनने वाली है ये देखिए। अगर आपको भिंडी की ये स्वादिष्ट सब्जी इस तरह से बनानी है तो हमने इसको कैसे बनाई है, इसके लिए आपको रेसिपी को अंत तक देखना पड़ेगा। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरा मोटिवेशन बना रहे। इस तरह से मैंने ये भिंडी को देखिए सारी काट के अलग कर लिया है और उसके बाद मुझे अब दूसरा प्रोसेस चालू करना है कि भिंडी की ग्रेवी हम कैसे बनाएंगे। चलिए उसके लिए मैंने एक कटोरी में आधा कटोरी दही ले लिया है। दही खट्टी हो तो बहुत ही अच्छा है, नहीं हो तो भी हम बना सकते हैं। फिर इसके अंदर लाल मिर्चा पाउडर एक टेबल स्पून ले लिया है मैंने, यहाँ कश्मीरी लाल मिर्च ले लिया है। फिर इसमें हरा धनिया पाउडर टू टेबल स्पून लिया है, आधा स्पून मैंने गरम मसाला लिया है और एक टेबल स्पून मैं रोस्टेड जीरा पाउडर मतलब भुना जीरा पाउडर लूँगी। और फिर इन सब चार मसालों के साथ दही को मैं अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी ताकि जो दही है हमारी एक साथ इन मसालों के साथ हो जाए। फ्रेंड्स, ये मसाला हमें पहले से बना के रख देना है ताकि ये सारे मसाले दही के साथ अच्छे से घुल जाएं। और फिर हम इसके बाद हम दूसरा प्रोसेस चालू करेंगे। एक कढ़ाई मैंने गैस पे बिठाकर फ्लेम ऑन कर दिया है। फिर इसके अंदर मैं थोड़ा सरसों का तेल डालूंगी। सरसों के तेल में सब्जी हमेशा ही स्वादिष्ट बनती है और फ़ायदेमंद भी होती है। पर अगर आप ये सरसों का तेल नहीं खाते हैं तो आप जो तेल खाते हैं उसमें ये सब्ज़ी बनाइए। फिर इसके अंदर मैंने सारी भिंडी जो काट के रखी थी इसको डाल दिया है और इसको मैं दो से तीन मिनट तक मीडियम टू हाई फ्लेम के बीच में अच्छे से पकने दूंगी। इसे पकना भी कह सकते हैं, थोड़ा सेमी फ्राई भी कह सकते हैं, पर इसको हमें बिल्कुल भिंडी को गलाना नहीं है यहाँ पर, क्योंकि भिंडी में तो जो हरेपन का जो टेस्ट होता है, अगर हम इस तरह से इसको थोड़ा सा सेमी फ्राई जैसा करके रख लेंगे तो वो हरा वाला जो टेस्ट कच्चेपन जैसा आता है वो इसमें निकल जाएगा। बस फ्रेंड्स, ये हमारी भिंडी जो है दो तीन मिनट के बाद थोड़ा सा फ्राई हो गई है। उसके बाद इसको निकाल लेंगे। फिर इसी कढ़ाई में थोड़ा सा तेल में एक चम्मच जीरा पाउडर डालिए, एक छोटी हरी मिर्च काट के डालिए, थोड़ा सा हींग का पाउडर डालिए और इसके बाद थोड़ा जब जीरा, मिर्ची, हींग हल्का सा फ्राई हो जाएगा, इसको काला आपको बिल्कुल नहीं करना है, थोड़ा सा लाल हो जाए। फिर इसके अंदर लहसुन सात आठ लेके छीलने के बाद उसमें डाल के लहसुन को अच्छी तरह से भूनिए। लहसुन थोड़ा भून जाता है तो हमें इसके अंदर कटे हुए प्याज डाल देने हैं और प्याज को फिर अच्छी तरह से भुनना है। भूनते भूनते प्याज को दो से तीन मिनट भी हो सकते हैं। जब प्याज अच्छी तरह से भुन जाए तभी इसमें थोड़ा मसाला डालिएगा, क्योंकि नहीं तो अगर हम मसाला पहले डालते हैं तो हमारा प्याज भुनता नहीं है और मसाला पहले डालने से मसाला जल भी जाता है। तो जो प्याज अच्छे से भुन जाए तब हम इसके अंदर थोड़ा मसाला, सूखा मसाला डालेंगे। उस मसाले के अंदर मैंने आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाला है और आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाला है। यहाँ आप चाहें तो थोड़ी तीखी लाल मिर्च पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि दही में हमने कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाला है जो तीखा नहीं होता है, वो सिर्फ कलर के हिसाब से डाला था। अब यहाँ पर मेरे को इन मसालों को भी अच्छी तरह से भून लेना है ताकि सारे मसाले अच्छे से भुन जाए। तो यहाँ मैंने एक मिनट अच्छे से मसालों को भूनने के बाद जो दही में मसाला मिक्स करके रखा था उसको अब इसके अंदर मैं डाल दूँगी और डालने के बाद इसको मैं अच्छी तरह से भूनने लगूँगी। ये फ्रेंड्स, ये मसाला जब हम डालते हैं दही वाला और उसमें को भूनते हैं तो ये ग्रेवी बहुत ही स्वादिष्ट बनती है, पर इसको थोड़ा पेशेंटली आपको भूनना पड़ेगा क्योंकि इसी को ही भूनने में पूरा समय सब्जी को बनाने में जाता है। इसको अच्छी तरह से भूनिए, कम से कम इस पूरा मसाला को भूनने में आपको चार से पाँच मिनट का टाइम लगेगा। तो इसको आप भूनते रहिए, थोड़ा पानी सूख जाएगा और उसके बाद इसकी जो ग्रेवी है थोड़ा तेल छोड़ने लगेगी। फिर भी अभी भी ऐसा लग रहा है कि दही और मसाला एक जैसा मिक्स नहीं है, तो मैंने इसमें दही की कटोरी में पाँच छः चम्मच पानी डाल के इसमें मिक्स कर दिया था और फिर से इसको थोड़ा भुना था और भूनते भूनते फिर मैंने इसको दो मिनट के लिए ढक्कन लगा के ढक भी दूँगी ताकि सारा मसाला जो भी इसके अंदर डाला है दही के साथ, पूरा प्याज के साथ मिक्स हो जाए, प्याज भी गल जाए और उसके बाद दो मिनट बाद उठाएँगे जब ढक्कन को तो ये देखिए कितना अच्छी तरह से तेल ऊपर आ चुका है और मसाला देखिए जैसे क्रीमी टेक्सचर लिए हुए एक मसाला होता है ग्रेवी का, वैसा ये बन चुका है। तो ये मस, इस तरह का मसाला आप बहुत सारी सब्जियों में यूज़ कर सकते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने अभी तक नमक नहीं डाला था तो मैं अपने स्वाद के अनुसार इसमें नमक डाल देती हूँ। आप अपने क्वांटिटी के हिसाब से, अपने टेस्ट के अनुसार इसमें नमक डालिए। अब जो मैंने भिंडी फ्राई करके रखी थी अलग से, वो इसके अंदर डाल देती हूँ। भिंडी ऑलरेडी सेमी फ्राई हो चुकी है। अब हमें भिंडी को ज़्यादा समय नहीं लगेगा, बस अब इसको थोड़ा चलाने के बाद मैं इसका ढक्कन लगा दूँगी। और ढक्कन लगाने के बाद दो से तीन मिनट के बाद जब हम उठाएँगे तो भिंडी भी गल चुकी होगी अच्छी तरह से, तेल भी ऊपर आ गया होगा और सारा मसाला जो है, जो हमने भिंडी में चीरा लगाया था उसके अंदर चला जाएगा। तो इस तरह से हमने भिंडी की सब्जी एक अलग स्टाइल में बनाई है। ज़्यादातर लोगों को भिंडी की रसे वाली सब्ज़ी पसंद नहीं आती है, पर ये अब एक लतपत जैसे कहते हैं ना, कम ग्रेवी वाली सब्ज़ी वैसी ही बनाई है। तो इसका जो ग्रेवी है वैसे भी बहुत स्वादिष्ट लगता है। तो बच्चे और बड़े जिसको भी देंगे वो इस भिंडी के साथ और ग्रेवी के साथ अच्छी तरह से आप रोटी, पराठा, पूड़ी जो देना चाहे आप सर्व कर सकते हैं। चलिए अब इसको प्लेटिंग कर लेते हैं। फ्रेंड्स, आशा करती हूँ कि मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर दीजिए। Thank you very much. Happy cooking.